करती क्यों नहीं है एक मिनिट सारादी कोई मेसिज नहीं करोगे आप सारादी इशान वापस आ जाएगा हम उसे ढून लेंगे लेकिन पापा जी सही तो कह रहे हैं शायद वो मेसिज पढ़के खुद भाखुद घर आजाएं मुझे तो बाबा जी की बात सही लग रही है पर मुझे गलत लग रहा है और इस घर में वैसे भी इनकी कभी नहीं चली है इस घर का हर फैसला इस घर की आउरत नहीं लिया है और आज भी वही होगा एंड प्लीज ट्रस्मी इशान मिल जाएगा हम भूण लाएंगे आप घबराहिये मत मिस्टर कपूर के रहतों एकुछ इंपॉसिबल नहीं है मेरा तो पता नहीं प्रिय है पर तूम जरूर वान वोमन आर्मी है आप ढून लाएंगे ना इशान को मिस्टर कपूर मैं उसे ढून लाऊंगा प्रिया आती नीचे मेरा इतिसार कर रहा है वी इलको फाइंड है आप जाएगे और मैं यही रुकूंगी बल्कि यहां रुके इसाबित करूंगी कि मिस्टर कपूर जो कहते हैं आप आप इशान को डून लाएंगे मुझे आप पर पूरा भरोसा है क्या सच में इशान मिल जाएगा इसे कहीं हो मेरे बारे में कुछ बोल दे नहीं नहीं वो इसे नहीं मिले तो अच्छा है कहां चला गया पता नहीं मुझे भी है राम अबे इशान वहां से खूदा है यार सीधे खिड़की से नीच है वहां से रेतरा बहदूर बच्चा है यार मैं तो अपनी लाइफ में नहीं सोच चकता उसने सारा डिस्टिंस कैलकुलेट कर लिया था यार वो बहुत होशयार है मतलब मतलब छोड़ तू एक काम कर यार क्रिश से बात हुई तेरी किसी कुछ शकल नहीं देखनी थी उसकी यार प्रिया यहां होती मेरे साथ कितनी टेंशन हो रही है उसे और अपने परिवार के बारे में सोच कर रूख गए तुझे पता है प्रिया के प्रिया की प्रेजन्स में वो सूध मीरा मा और सारा दी के लिए आप शनाप कह रहा था है आरो और अगर प्रिया वहां ना हो तो पता नि क्या हो जाए या चब उसने मेरा मा के बारे में उल्टा सुटा बोला ना तो मन कि असका चश्मा निकाल करना भोड़ दू मैं राम राम एक सेकंड रिलाइज पानी पानी जा एक मिरेट भाई ये ले राम ए तुछोड़ों नहीं मैं उस इंसान को यार बता नहीं ये प्रिया कैसे मैनेज करती है यार ये सब ये सब ये आफ तो बिलीवरादी मिष्टर महिंद मिष्टर गया भाड़ में वो महिंदर सूध है ना दस मिनट नहीं जहेल सकता मैं उसको यार प्रिया बचपन से जहेलती आ रही है यार पता नहीं केस उसने आज मेरा हाथ पकड़ लिया रोक लिया वर्ण मैं छोड़ता नहीं उसे क्या जवाब दिया यार मूँ तोड़ जवाब दिया अक मेरे बस में होता ना तो मूँ तोड़ देता सू इनसान कम है यार पर सब प्रिया की गलती है यार मुझे रोक लिया उस वाँ भई वाँ मतलब चंट सेकिंड लगा दिये तुन्हें प्रिया इस अमेजिंग से लेके सारी उसकी गलती है पर आने तक देख ले गड़ी देख ले तू अरे ये खृष का वीडियो कॉल आ रहा है ये ले राम एक सेकिंड है खृष हाए कुछ पता चला इशान का अश्यर कपूर लिया के घर के सामने एक गली है जो सीधा उस ओफिस वाली बिल्डिंग के तरफ जाती है बच्ची को भी देखा किया है तुमने खुद देखा उसे नहीं मेरे एक सोच नहीं सारा ने मुझे इसकी पिक्सिस दी दी ती तुमने ने सर्कुलिट कर दीती हर जगा ओके तुम आरे हो नहीं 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 ओके आ गेरिट कल मिलो गया है यस और होफुली तुम्हारी काम की खाबर के साथ ही मिलेंगे अल बेरी बैस काईस ओके यह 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 चालीस-पचास माले की तो बिल्डिंग है यह यह यह जगाद है यह जो एडने नहीं टो आण एकाद एगार सुन मानिकल रहा हुआ है तुम एकार निगल रहा हो जाए क्रेख के फोन करता हो तुम लो के लगार निगार निंगे ज्क में तुम लो के भॉट पार यह यह जगे रहा है मैं सुन सकता हूं आपको कान टेज है मेरे इसलिए स्कूल में मजाग बनता है युनों मजाग क्यों बनाता है वो लो क्योंकि तुमसे डरते हैं मुझसे डरते हैं मुझसे कोई नहीं डरता उल्ठा वो मुझे डराते हैं दे बुली मी नहीं, I'm telling you, they're afraid of you तर्पोक है, डरते हैं तुझसे क्यों? क्यों डरते हैं? क्योंकि टीजर उने पनिश करीगी लेकिन मैं तो किसी की कम्प्लेंट ही नहीं करता कर ही नहीं सकता तो फिर क्यों डरिंगे वो मुझसे क्योंकि तुम्हारे पास वो है जो उन में से किसी के पास नहीं है एक तेज दमाग तदा है जिस लेवल की फिजिक्स तुम पढ़ते हो ना उननेस साल के कॉलेज के बच्चे पढ़ते हैं वो तुम्हार ले तो केक वॉक है आपको आपको मेरे बारे में कैसे पता? मेरे आए मेरे तुम्हें यास काफी लोग जानते होंगे क्योंकि एक चालीस मंजिल की बिल्डिक पे ऐसे उपर खड़ा होना वो भी लेज पे अपके बस के बात नहीं है बहुत साहस चाहिए होता है इसके लिए अभी तो देखने आया हो तुम्हें या नहीं नहीं आप या मेरी मम्मी के वज़े से आया है परिशान होंगी वो और होनी भी चाहिए क्योंकि गलत कर रही थी वो मुझे मेरे डाड से अलग कर रही थी और इसलिए वो मुझे मुंबई लाई थी उल्लू बना के लेकिन नब जो मैं कर रहा हूं बिल्कुल ठीक कर रहा हूं उन्हें सता रहा हूं इसलिए शान वो बच्चे जो तुम्हें स्कूल में धंकाते हैं वो तो यहीं चाहते हैं कि तुम घर जाओ और अपनी मम्मी को सता किन आयनो अधरवाइस जब तुम अपती घर की खिड़की से नीचे खूदे थे तुमने अबने मन में अलड़ी काल्कुलेट कर लिया होगा कि वो खिड़की से जमीन तक का दिस्टन्स क्या होगा और यू नुव रसे सेफ लैनिंग राइट और मजे यू भी पता है कि तुम इस उचाई बे खड़े हो के क्या सोच रहे हो चोड़गटा कर रहे हो ना कि ग्राविटेशनल पुटेंशल एनरजी और का इनेटिक एनरजी का हिसाब लगा रहो यहां से नीचे था नहीं? नहीं? यह ना एशान यह मिस्टर कपूर फिजिक्स की बात ही क्यों कर रहे हैं इसके साथ? शायद इशान का ध्यान भटकाने के लिए रैसे इशान मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ जो जोड़! मैं कूछ जाओंगा नहीं? मैं यहां सिर्फ तुमसे बात करने आया हूँ मुझे फिजिक्स का खासा शौक है और तुम्हें भी, राइट? बड़ी बात्चीत हो जाए अगर कोई चीज यहां से गिरती है तो उसका ग्राविटीशनल अक्सलेरेशन क्या होता है? 9.8 मीट पर सेकंड स्क्वेर लेकिन वही चीज पेकी जाने के समय उसकी इनिशल वेलोसिटी जीरो मीट पर सेकंड स्क्वेर होती है हाँ अना एक रेस करे हम? एक काम करते है मेरे पास एक एक पैन है तो एक रेस लगाते हैं तुम नीचे कुदो, पैन नीचे गिरेगा देखते हैं कौन पहले पहुचता है एक सेकंड काफी हलका है तो नीचे टक्राते टक्राते तुरह वक्त लग जाएगा लेकिन अगर तुमने नीचे कूदने का फैसला किया तो मन बदलने का वक्त नहीं मिलेगा इसलिए अब फैसला तुमारे हाथ में क्या तुम नीचे कूदने के इस między theory को टيस्ट करना चाहोगे या जिंदा रहके एसी बहुत सी theories पर काम करना चाहूगे साइंटिस्ट बर्ना चाहोगे ह्म पर मेरे पास एतने पैसे नहीं है मेरे पास तो है इंफाक मेरा रश बहुत सारे पैस है एजी ही बैंग में बड़े हैं, धूल गा रहे हैं, या तो मैं तुब्बे खर्च कर सकता हूँ, तुम पढ़ लिखके कुछ, बड़ा काम कर सकते हो, साइंटिस्ट बन सकते हो, या वही पैसे जब तुम इहां से गिरोगे, तुम्हारे लाज में काम आएंगे, अभी फैसला like a sister, and I love my dad, just like I love physics, यानता हूँ, मुझे मेरे डाड से अलग नहीं होना, अब प्लीज मेरे डाड को देली मत भेजिये, ऐसा क्यों कह रहा है एशान, ये बात किसने डाली है इसके दिमाग में, नहीं भेजूँगा, in fact, वो यहां रहे के मेरे साथ मुम्बई में काम करेंग ये जी? प्रोमस, लिकिन इसके लिए, तुमे नीचे उतरना होगा, अधान, प्लीज होगा, इसके लिए, तुमे नीचे उतरना होगा, एचान, एचान, तुम ठीक हो इसे घर से क्यों भाग कर चले आए तो? बताओ मुझे और किस ने कहा आप से कि हम आपको आपके पापा से अलग करेंगे कौन डाल रहा आपकी दिवाग में इसा बताओ मुझे सारा उसे बॉम्बे इसलिये लेकर आई है ताकि उसे यहां रोग के वरुन को अखेले दिल्ली भेज़ दे के आपने मुझे से प्रॉमिस किया है और मैं अपना प्रॉमिस के भी तोड़ता नहीं हूँ हम एशा ने भात आओं तो अपनी प्रियाम आशिये से पूछ सकते होगी है तो ठीक हो ना? चलो गर जले अच्छलो पूड़ी को वरुन चांडी आरती की थाली लग वा मा मिस्टर कपूर मेरी फैमिली में ऐसे घुल मिल जाते हैं जैसे वो इनहीं में से एक हो हमेशा से अरे मेरा माँ सुनी ना मेरी भी नजर उतार लीचे आप हाहा क्यों नहीं आपको किसी की नजर नहीं लगीगी अरे बहुतों की काली नजर लगी हुई है और नूसरी वाली भी तो निकालिये न प्लीज जो भी हो प्रिया आपका बाल भी बाका नहीं होने देगी आपकी ढाल जो है वो बिलकुल मेरी मेरा माँ पर गई है स्ट्रॉंग अब यहीं खड़े रहेंगे अंदर चले इंच चले चले प्रिया एकदम शेर नहीं बन गी है वो एक एक करके सारे गीद्रों का शिकार करने वाली अब हमें क्या बोले जारे है वो यू शुट आप शुब यू शुट आप मानती हूं कि हम सब ने सोचा था कि प्रियाइस गर में आएगी और एक फरनिचर की पीस की तरह एक कोने में पड़ी रहेगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ इसलिए कुछ महीनों में हमने क्या कुछ ट्राइ नहीं किया लेकिन हम हुए हैं फेल तुमने ट्राइ किया मैंने ट्राइ किया पाभी ने ट्राइ किया लेकिन क्या हुआ लेकिन क्या हुआ लिनाओं में तुम्हे मॉट मॉम शुबू तुम बहुत लखी हो कि तुम्हारा वो जो मीटू का एपिसोड थाना वो बार नहीं आया किसी को पता नहीं चला वरना अगर किसी को पता चलता तो I know लेकिन शशी अगर इस केस की वज़े से वापस आया तो मुझे डरे कि वो मेरी पोल ना कुल था शशी ये बाद जानता है? हाँ माँ इसलिए तो मैंने इंस्टिगेट किया था शिवी को इस सब ड्रामा करने के लिए Are you serious Shubo? तु लोग ऐसे कैसी कर सकते हो? इस गर में कुछ करने से पहले आप दोनों में से कोई मुचे पूछता क्यू नहीं है एक बात बताओ मुझे राम को पाला किसने है? मैंने उसके दिमाग में ये बात किसने डाली? कि सिर्फ हम ही उसके अपने है? मैंने उसे ये रियलाइस किसने करवाया कि उसे सिर्फ हमारे लिए जीना चाहिए? मैंने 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 मानती हूँ मैं मानती हूँ कि हमने यह नहीं सोचा था कि राम प्रिया को पसंद करने लगेगा. पर यह तो बिल्कुल ही सोचा था कि प्रिया भी राम को पसंद करने लगेगी. लेकिन यह रियालिटी है शुबू. अब उनका रिष्टा अक्की और शिवी पर डिपेंडेंट नहीं है. इन फाइक हम सब का रिष्टा राम और प्रिया के रिष्टे पर डिपेंडेंट है. और आज तुमने जो बेवकूफी किया ना उसे तो तुमने प्रिया को जता दिया कि ये फैमिली उसे टेकन को ग्रांटेट करती है. अब मॉम, राम भाई प्रिया के पती होने से पहले मेरे भाई हैं. लेकिन अगर साइड लेने की बात आएगी, तो राम अपनी प्रिया की ही साइड लेगा ना? क्योंकि उसके हिसाब से प्रिया हमेशा राइट साइड में होती है. राम! शुबू, मेरी बात थ्यान से सुने. लोके, इससे पहले की शशी वापस आए और तुम्हारे लिए मुश्किले बढ़ाए, तुम अक्की को अपना बेस्ट फ्रेंड बनाओ. उससे नस्दीकियां बढ़ाओ, ताकि वक्त आने पर अक्की तुम्हारी बात सुने, तुम्हारी साइड ले. उसकी नहीं जो तुम्हारे भाई के बेहन के रिष्टे को तोड़ना चाती थी. समझे? एक और बात, राम और प्रिया का रिष्टा कोई नहीं तोड़ सकता. ये बात भी तुम समझ लो, कोई नहीं तोड़ सकता. तो प्लीज, स्टॉप ट्राइग. क्योंकि तुम्हारी आज की हरकत के बाद ना, प्रिया राम की नजरों में हीरो बन गई है. और तुम जीरो, जहाँ थे वही के वही. सब कुछ उड़ा हो रहा है, सब कुछ. We are losing everything. Everything. Damn it. Mom, I'm really sorry. I promise, आज के बाद से कोई गड़ बढ़नी होगी. We'll see to that. I, I promise. Please. Yeah. I'm sorry. Hey Rishan, तुझे तुझे तुमारे साथ स्कूल ना चेह था. हम लोग best friends होते थे. In fact, हम लोग अपना सारा homework भिना तुझी से करवादे भई. Hmm, जैसे मुझे कराया करते थे. आप शौ करवाते होंगे. और विक्रान तो जरूर करवाता होगा. उसका चेहरा देखे ही पता चल रहा है कि पढ़ाई में बिल्कुल जीरो होगा. लेकिन मैं पाकी के कामों में तो इक्तम हीरो था ना. अच्छा. Of course. कोई हीरो हीरो नहीं था तू, कांडी था एक नम्मर गा. कांडी? यह स्कूल में कांडी था, इसका नाम विक्रान कांडी रखे थे हम लो. अब बड़ी भी नहीं था, पतला दूबला था. तूबला था. तूबला था. जुड बला था. Ram. Thank you so much. तुम एशान को घर वापिस ले आए. Thank you so much. प्रियाब. Thank you. कोई थांक यू थांक यू बलने के शरूत नहीं है, हा? तुम्हें तो बिल्कुल भी नहीं. वैसे, थांक यू से याद आया. बेठेंगे आप यहाँ पे, एशान जी. पेला ही लो. फटाक सेक्सिप ले लो. Okay. Feeling better? Yeah. अब तुम्हें ना sorry कहने के ज़र होते हैं, ना सिर्फ mom और dad को, पर अपनी nani को भी. पताया कितने परेशान होगे थे, यार? कितामा हग? सुन, अगली बार जिंदगी में कोई भी परेशानी आया, तो ना कंप्लेन कर देना, ना मूँ फुला लेना, प्रिया मासिक की. मदलब, संडी की तरह? मूँ फुला लेना. लेकिन का प्रॉब्लम हो ना, तो प्रॉब्लम से भागना नहीं चाहिए. अनलेस आप पीटी उशा हो तो, भाग सकते हो पर तुम पीटी उशा तो हो नहीं तुम तो आइंस्टैन बनोगे, फिजिक्स पढ़ते हो, राइट? हमेशा एक बात याद रखना है, इस रूम में जो कोई भी है, हम सब तुम्हारी फैमिली है. एक बढ़ मुड़के देख ले, यह दोनों मुर्ख भी. अगर जिंदगी में कभी भी मुश्किल आए, यू किन रिच आओ तो एनी वन उस, और हमेश से हर कोई तुम्हारी मदद करेंगी. या, एक स्माइल दे यार. जल जाब अपनी माँ को हग दे. Come on. Sorry. Sorry. It's okay. Sorry, Dad. अच्छा, हम भी घर चलते हैं. कल वापस आएंगे. अरे यार, प्रिया, ऐसे कैसे? आप हमें भुके में भगारी हो, यार. महीं का माँ, हमने तो सुना था क्या आप भलवा खिलाएंगी? अरे? हाँ, मैं.. इसलिए तो हम लोग नहीं है, मदद करने के लिए हम लोग तायार हुए थे. एक सेकिंड, मा, मा, इस तोंडुमल को ना एक चम्मत जादा मत खिलाना. ए, तोन पहनी जाने का! मेरी तोन को नजर लग जाती है. मेरे मा, आरती से नजर उतारी है. कर लिजे आरती, ब्री तो है नहीं, आरती कर लिजे. पहुत हासी आरी है इन लोगों को, और सब कुछ इनके बन मुताबिक हो रहना, उक्तीर दुबारा खुल गया, ये वरुनिया आ गया, और अब बचा ही क्या है? बस इनका हाथ और मेरी कर्तन है. मिरब, मैं चलता हूँ. माँ? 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 माँ?